हेलो गाइस, आ गया हूँ अब मैं भारत का राजपत्र लेके। NCISM का नया गजट है जो UG BAMS के इस वर्ष कोर्स में फेरबदल हुए हैं और कुछ शिक्षकों के पेमेंट के बारे में भी फेरबदल हुए हैं, वह मैं सब जानकारी इसमें दूंगा। कृपया आप वीडियो को स्किप ना करें और पहली बार चैनल पर हों तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल Subscribe कर लें और हमारे Instagram अकाउंट पर हमें फॉलो कर सकते हैं। कोई भी क्वेरी हो तो हमें वहाँ पूछ सकते हैं। Instagram अकाउंट डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक दिया हुआ है और मैं बता भी देता हूँ drskshakya है ना। अब हम वीडियो को आगे करते हैं। ये नई दिल्ली बुधवार को 16 फरवरी को ये नोटिफिकेशन NCISM की वेबसाइट पर आया है। भारतीय चिकित्सा पद्धति राष्ट्रीय आयोग अधिसूचना, नई दिल्ली 16 फरवरी। इसमें हम आपको महत्वपूर्ण जो काम काम की चीज़ है वो दिखाएंगे। वैसे तो ये छियासठ पेज का है, कौन पढ़ेगा इतना लंबा, मैं आपको जो काम का है वही दिखाऊंगा। बाकी मैं इस नोटिफिकेशन के PDF description में डाल दूंगा, आप वहां से डाउनलोड इसे कर लेना। अब देखते हैं, ये देखो BAMS पाठ्यक्रम की अवधि 18 महीने, 18 महीने, 18 महीने और 12 महीने, इस प्रकार से ये डिवाइडेशन किया गया है। अभी जो होता था पहले तो वो 4 साल में कोर्स होता था, हर साल परीक्षा होती थी, लेकिन अब 1.5 साल पर परीक्षा होगी। साढ़े पाँच साल का कोर्स फिर भी है, लेकिन परीक्षा 3 बार होगी। अब हम देखते हैं प्रथम वर्ष में कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं। प्रथम वर्ष के आपके सब्जेक्ट की अंक तालिका 2 ये है कि संस्कृत एवं आयुर्वेदिक इतिहास, हिस्ट्री ऑफ Ayurveda, पदार्थ विज्ञान, fundamental principle of Ayurveda and quantum mechanics, क्रिया शारीर, तीसरा सब्जेक्ट है ह्यूमन फिजियोलॉजी एंड रचना शारीर, ह्यूमन एनाटॉमी एंड संहिता अध्ययन। पहले अभी संहिता अध्ययन में क्या कराया जाता था, अष्टांग हृदय, तो इसमें भी शायद संहिता अध्ययन में अष्टांग हृदय लिखा नहीं है, लेकिन इसमें अष्टांग हृदय ही पढ़ाया जाएगा। Study of Ayurveda classical test text, यही सब्जेक्ट अभी थे, यही सब्जेक्ट अभी भी हैं नए में और अभी पुराना है ना, उसमें भी यही सब्जेक्ट है। इसमें पहले जो पदार्थ विज्ञान के संग में साथ में आयुर्वेदिक इतिहास पढ़ाया जाता था, लेकिन अब पदार्थ विज्ञान सेपरेट कर दिया गया है और संस्कृत के साथ Ayurveda का इतिहास जोड़ दिया गया है। इसमें छः नंबर पर आता है ऐच्छिक न्यूनतम तीन विषय, यह नहीं था, यह पता नहीं मेरी, यह नया जोड़ दिया गया है। इसके बाद आते हैं सेकंड ईयर के सिलेबस पर। सेकंड ईयर के सिलेबस में आपके में है द्रव्य गुण विज्ञान, pharmacology and materia medico herbal, रसशास्त्र एवं भेषज कल्पना, मेडिटेरिया मेडिको मिनरल्स और मेटल्स एंड फार्मास्यूटिकल्स विज्ञान। अब बात करते हैं रोग निदान, तीसरा पेपर होगा इनका रोग निदान एवं विकृति विज्ञान, method of diagnosis and diagnostic procedure and pathology, अगत तंत्र टैक्सोलॉजी और न्याय वैद्यक, मैकेनिकल जूरिस प्रूडेंस, संहिता अध्ययन। संहिता अध्ययन अभी इनको पढ़ाया जाता था सेकंड ईयर में चरक अध्ययन टू, अब हो सकता है उसमें फर्स्ट फर्स्ट ईयर वाले में संहिता अध्ययन बने, यहाँ पर संहिता अध्ययन टू है, तो अष्टांग हृदय और पढ़ाया जाए यहाँ पे इन्हें चरक ही पढ़ाया जाए, क्लियर करके नहीं दिया है, लेकिन जब आएगा बिल्कुल तो क्लियर हो जाएगा। स्वस्थ व्रत एवं योग, ये आपके सेकंड ईयर में डाल दिया गया है। ये ऐच्छिक न्यूनतम तीन विषय, ये तो हर किसी में है। अब बात करते हैं फोर्थ ईयर के सिलेबस की। फोर्थ ईयर में क्या, sorry sorry third year, final year ही कहेंगे इसे। इसमें आपके डाला गया है मानस रोग, मतलब मेंटल डिजीज होते हैं वो वाले, इंटरनल मेडिसिन या ह्यूमन बॉडी के जो भी डिजीज है वो मानस रोग होते हैं, रासायनिक एवं बाजीकरण सहित काय चिकित्सा लिख के भी दे रहा है। इसको हम थोड़ा मॉडर्न के हिसाब से देख लेते हैं। इंटरनल मेडिसिन इंक्लूडिंग साइकोट्री, मैं बताई नहीं साइकोलॉजी मानसिक रोग, और रेजू रेजुवेनेटिव rejuvenative medicine, reproductive medicine and epigenetics epigenetics, panchakarma और उपकर्म यह भी इसी में है, शल्यतंत्र, शालक्य तंत्र और गायनेकोलॉजी ऑब्स्टेट्रिक या प्रसूत तंत्र एवं स्त्री रोग। इसमें सब ये और इसमें के अंदर और सब्जेक्ट भी हैं। कौमार्य व्रत मतलब पीडियाट्रिक्स, संहिता अध्ययन थ्री, संहिता अध्ययन में आप कौन सी संहिता पढ़नी पड़ेगी, सुश्रुत संहिता पढ़नी पड़ेगी या चरक संहिता पढ़नी पड़ेगी, ये अभी क्लियर इसमें नहीं हुआ है।
आत्य आत्ययिक चिकित्सा मतलब इमरजेंसी मेडिसिन। इमरजेंसी मेडिसिन जो अभी इन्हें एक सब्जेक्ट बना के दे दिया गया है, उससे पहले जो पुराने बच्चे हैं उनके लिए गवर्नमेंट का नोटिफिकेशन है, वो टेंशन ना लें, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उन बच्चों के लिए गवर्नमेंट का जब अखिलेश सरकार था उत्तर प्रदेश में सन 2017 में, तभी अखिलेश एक नोटिफिकेशन पास कर गए थे, जो भी इमरजेंसी ट्रीटमेंट है उसके लिए गजट पास कर गए थे, नियम बना हुआ है उत्तर प्रदेश में, दिक्कत कोई नहीं है। वो भी एलोपैथ जो इतना इमरजेंसी में है और जो उसमें लिखित प्रमाण पत्र में है वो सभी चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ एक सब्जेक्ट बना के डाल दिया गया है, उनके लिए कानून के तरीके से नियम बना दिया गया है, बात एक ही है। और मैं समझता हूँ उसमें उस बीएमएस कर रहे हैं और इसमें कोई अंतर नहीं है, सब सेम है, बस यह तीन साल कर दिया गया है, वो चार साल में पढ़ना पड़ता था, उतना ही है, तीन तीन बार में पढ़ना पड़ेगा, तीन बार परीक्षा देनी पड़ेगी, यही अंतर, बाकी कुछ नहीं। अब बात करते हैं संहिता सिद्धांत संस्कृत विभाग। इसमें ये समझता हूँ इसमें कुछ नहीं है, ये सब कोई दिक्कत नहीं। आगे देखते हैं आप, ये नीचे लिखा हुआ था हर ईयर में ऐच्छिक संरचना। यह ऐच्छिक संरचना एक कोई सब्जेक्ट नहीं है, ये करिकुलम टाइप का है। मैं आपको ये बताता हूँ, शिक्षण मार्गदर्शित मार्ग मार्गदर्शित शिक्षा, विशेष मार्गदर्शन, प्रतिक्रिया और मूल्यांकन। यह सिस्टम ऐसा है जैसे इसकी अवधि भी दी गई है। मॉड्यूल की अवधि शिक्षण में पाँच घंटे है। इसी प्रकार से ये पूरा दिया गया है और इसमें ग्रेड के रूप में आपको प्रतिशत अंक भी मिलेंगे। ग्रेड लिखा भी है ऊपर, ग्रेड में ग्रेड सभी पाँच मॉड्यूलर मूल्यांकन की औसत के आधार पर सम्मानित किया जाएगा। यह एक समझता हूँ ये मैं अपने हिसाब से कि यह एक हर ईयर का छात्र छात्राओं के लिए प्रोत्साहन है, ग्रेड है, मतलब as a environmental study grade के रूप में दिया जाएगा प्रोत्साहन, एक फंक्शन कह सकते हैं इसे बस। और जो 25% लेके आएगा उसे कांस कांसे का पद दिया जाएगा, कांस का दिया जाएगा। और जो 26 से 50% में आएगा उसे सिल्वर मेडल दिया जाएगा, 75% तक आएगा उसे गोल्ड मेडल दिया जाएगा और 76% वो आया उससे आगे आएगा तो प्लेटिनम मेडल दिया जाएगा। ये सम्मानित यह है ऐच्छिक वाला सिस्टम।
और जो BAMS के कार्यकाल होने वाले हैं, पहला कार्यकाल है एक से लेकर छः महीने तक का, दूसरा कार्यकाल है सात से लेकर बारह महीने तक का, तीसरा कार्यकाल है कार्यकाल है तीस तेरह से लेकर अठारह महीने तक का। ये इसके कार्यकाल हैं तीन बार के। इसी प्रकार से ये पूरा है, दिखा रहा हूँ मैं, जहाँ भी अच्छा होता है मतलब काम का होता है वो मैं बता ही देता हूँ। और जो यह तालिका सत्रह नंबर की है, यह शिक्षकों के लिए है। BAMS और आप एमएससी एनाटॉमी में कर सकते हैं तो रचना शारीर पढ़ा सकते हैं। BAMS एमएससी फिजियोलॉजी में कर सकते हैं तो क्रिया शारीर पढ़ा सकते हैं। BAMS एमपीएच कर सकते हैं, मास्टर ऑफ पब्लिक हेल्थ, तो आप स्वस्थ व्रत एवं योग पढ़ा सकते हैं। BAMS एमएससी आयुर आयुर्जीव विज्ञान में कर सकते हैं तो संहिता एवं सिद्धांत पढ़ा सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है एमडी करने की, यहाँ कर लो, इतने में ही शिक्षक बनना है तो काम हो जाएगा आपका। अठारह नंबर की जो तालिका है वो भी इम्पोर्टेंट है। अप्रैल का पहला कार्य दिवस होगा प्रारंभ आपके लिए। एडमिशन की प्रक्रिया शुरू होने के बाद शिक्षण कार्य शुरू हो जाएगा। सितंबर के सितंबर का चतुर्थ सप्ताह आपका पहला मूल्यांकन होगा। मतलब पहले जो हम लोग जब हम मैं खुद अपनी बात बता रहा हूँ, जब मैं कक्षा दो तीन चार पाँच छः में पढ़ता था, हमारे यहाँ तीन बार पेपर होते थे। पहली बार छमाही और वार्षिक, ठीक उसी प्रकार से अब इसमें कर दिया गया है। पहला आंतरिक आपका मूल्यांकन होगा सितंबर के चतुर्थ सप्ताह में और दूसरा होगा मार्च के चतुर्थ सप्ताह में, और उसके बाद आपको मई के मई में तीन सप्ताह का समर वैकेशन मिलेगा। अगस्त के प्रथम और द्वितीय सप्ताह में पूर्व शिक्षा अवकाश रहेगा। अगस्त के तृतीय सप्ताह से यूनिवर्सिटी परीक्षा होगी और अक्टूबर में प्रथम कार्य दिवस आपको अक्टूबर का प्रथम कार्य दिवस तीसरे व्यवहार BAMS में प्रारंभ होगा। ये बहुत अच्छा कर दिया गया है, स्टूडेंट को अब कन्फ्यूजन नहीं रहेगा, किसी से पूछने की ज़रूरत ये नहीं रहेगी कि हमारे एग्ज़ाम कब होंगे और हमारा क्या क्या होगा, कहीं कोई पूछने की ज़रूरत नहीं। ये है सब कुछ इसमें लिखा हुआ है। आपको अगस्त के तृतीय सप्ताह से आपका भी यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम होना है तो होना है, अपनी अब तैयारी रेडी रखो। और ये है फर्स्ट ईयर वालों का, फर्स्ट ईयर वालों का सेशन प्रारंभ कब से होगा? अक्टूबर में इनका सेशन प्रारंभ होगा। पंद्रह कार्य दिवस इंडक्शन कार्यक्रम संक्रमणकालीन पाठ्यक्रम पढ़ाया जाएगा पंद्रह दिन। और इसके अलावा मार्च के चतुर्थ चतुर्थ वीक में इनका पहला मूल्यांकन होगा, फिर इनको समर वैकेशन दे दिया जाएगा और सितंबर के चतुर्थ सप्ताह में इनका दूसरा मूल्यांकन होगा। फिर फरवरी के द्वितीय सप्ताह में उनकी पूर्व अवकाश होगा और इनका फर्स्ट ईयर वालों का पेपर फरवरी के तृतीय सप्ताह में फर्स्ट ईयर वालों का पेपर हो जाया करेगा। और अभी मैं जो बताया था पहले वो सेकंड ईयर का था, और इधर सेकंड ईयर का वार्षिक पेपर अगस्त के तृतीय सप्ताह में होगा और फाइनल ईयर का वार्षिक पेपर आपका फरवरी के तृतीय सप्ताह में होगा। ये यहाँ पूरा गजट होता है, आगे होगी तो मैं वही बताता हूँ। ये वीडियो यहाँ ख़त्म होता है और नेक्स्ट वीडियो मैं आपको दूंगा शिक्षकों का वेतन कितना होगा इसके ऊपर। तब तक के लिए चलो नमस्कार, नेक्स्ट वीडियो जाएगा जल्दी ही। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।